किसान मित्रों नमस्कार, मैं हूं अनिल जाधव। आज का यह प्लॉट पे विजिट इसलिए है कि ये हालोल एरिया है, जो वडोदरा जिला में हालोल तालुका आता है, वहाँ पे एक भावेश भाई पटेल इनका ये प्लॉट है। फर्स्ट विजिट आज ये प्लॉट पे हो रही है मेरी। मेरे वीडियो देखने के बाद उनका कांटेक्ट हुआ कि सर आप ये प्लॉट पे आइए और क्या परिस्थिति है देखिए। क्या है कि किसान जब खे, kela kheti करता है और छः महीना उसमें निकल जाता है और ऐसी परिस्थिति रहती है तो उस समय ये केला निकाल देने का ऐसा मन होता है। लेकिन जहाँ पे जिस किसानों को पता नहीं है कि जो चार महीना ठंड में रहता है, उसके बाद जैसे गर्मी शुरू होती तो पौधा पानी अगर आप देते हो लगातार पाँच छः दिन में और शेड्यूल जो खाद फर्टिलाइज़र है वो उसमें चेंजेस करते हो तो ऐसे प्लाट रिकवर होता है। क्योंकि यूपी का एरिया अगर आप देखते हो उत्तर प्रदेश में बारह से तेरह महीना लगता है, चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह महीना लग जाता है, तब वहाँ पे जाके कटिंग और बंच निकलता है, कटिंग होता है। तो वैसे ही परिस्थिति दोस्तों ऐसे है, आप अगर खाद में थोड़ा सा बदलाव करें तो यह प्लॉट की जो कंडीशन है वो सुधर से आएगी। अभी ऐसे अगर जिस किसानों का प्लॉट होगा तो वैसे किसानों को मैं बताऊंगा कि वो शेड्यूल आप फॉलो करें तो उसमें जो सुधारना होगी उसकी कोशिश हम लोग करेंगे। इसमें अभी जब किसान ये भावेश भाई थे, ठंड के दिनों में दस से बारह दिनों में पानी देते थे, लेकिन अभी गर्मी चालू हो गई है तो गर्मी के हिसाब से यहाँ पे पाँच से छः दिन में यहाँ पानी चलाना पड़ेगा ऐसे खेत में। और जिस किसानों को ऐसे ही कंडीशन है प्लॉट की, वैसे खेत में आप पाँच या छः दिन में पानी चलाओ, जाकि भेज नमी रहे अपने खेत में। और ऐसे कचरा जो है, कचरा बिल्कुल भी ना रखे। ये हमेशा हर एक किसानों की परेशानियां है, जहाँ पे कचरा करते हैं वहाँ पे प्लॉट ऐसे ही ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से ग्रोथ नहीं होता है और खर्चा बढ़ जाता है। तो फिर बाद में मन ऐसा होता है कि इस केले को हम लोग निकाल दें। जहाँ पे पौधा एकदम साफ सुथरा आप खेती रखोगे, क्लीन रखोगे, तो वहाँ पे प्लांट ग्रोथ होता है। जो फर्टिलाइज़र हम देते हैं प्लांट अपटेक करता है। लेकिन जहाँ पे ज़्यादा खाद हो, जैसे कचरा होता है, ऐसे अगर कचरा आपके खेत में रहोगे तो ये पौधा जो हम खाद देंगे वो पूरा तरह से ये कचरा खा लेगा। जहाँ पे जिस खेत में जितना कचरा होगा वहाँ पे ये तकलीफ होगी। तो इसके लिए कचरे को साफ करिए, कचरा निकाल के खेती को साफ सुथरा रखिए। और दूसरी बात, जहाँ पे पौधे की परिस्थिति ऐसी है, छोटा छोटा है, पानी अभी देखो इसमें दस दिन में पानी चलता था तो ये कंडीशन इसमें हो गई है, सूख गया पूरे पौधा, क्योंकि पौधा जो है केला ये 95 परसेंट पानी से बना हुआ है। यहाँ पे इसका टैप रूट सिस्टम नहीं रहता है, सपोर्टेड रूट रहता है और तंतुमूल रहता है। बस ये दो चीज़ें इसमें रहते हैं, जो तंतुमूल बढ़ेंगे तो उसका सपोर्ट रूट बढ़ेगा। ऐसे में जो कि अभी ये बड़े पौधे उनको टैप रूट सिस्टम रहता है, वो ज़मीन में जितना पानी है वो अपटेक करता है ऊपर, लेकिन इसको सपोर्ट रूट रहता है, ये पानी अब हम जितना ऊपर से देंगे वो उतना खाद और पानी उठाएगा, इसको ज़मीन से ये नहीं लेता है, जितना हम देंगे उतना ही लेगा। इसके लिए पानी टाइम टू टाइम इसमें चाहिए। अभी इस खेत में देखिए सूखा है पूरी तरह से, तो इसके लिए ऐसे खेत में फर्टिलाइज़र अभी देना है। फर्टिलाइज़र देने से पहले इसमें कोन फिलिंग यानी पोंगा भरनी कर लीजिए। तेरह चालीस तेरह दो किलो पी डी I पाँच सौ एम एल, मैग्नीशियम दो किलो, न्यूट्रीपॉल एफ एफ एक लीटर, दो सौ लीटर पानी में दो सौ एम एल पर पौधा, ऐसे एक मुंगरी यानी कोन फिलिंग कर लेने का है, उसको पोंगा भरनी बोलते हैं। और नीचे से फर्टिलाइज़र में पहले पानी दीजिए, उसके बाद पानी देने के बाद एक बैग यूरिया, एक बैग पोटास, दस किलो मैग्नीशियम सल्फेट, अगर चौबीस चौबीस मिलता है तो चौबीस चौबीस पच्चीस किलो, पाँच किलो कन्वर्ट यस और पाँच किलो माइक्रोन्यूट्रेंट यानी न्यूट्रीपॉल एस एफ, यह खाद दीजिए पंद्रह दिन में एक बार और अगले पंद्रह दिन में एक बार, एक महीने में ऐसे तो खाद का शेड्यूल आप बनाएं जिससे ग्रो ग्रीनरी आएगी और हाइट बढ़ेगी। और ये देने के चार से या पाँच दिन बाद कैल्शियम नाइट्रेट चार किलो, बोरान 500 ग्राम, चिलेटेड जिंक 500 ग्राम और विकर एक लीटर, यह 200 लीटर पानी में जहाँ पे ड्रिप है वहाँ से ड्रिप में दीजिए, जहाँ पे फ्लड पानी है उसको 200 लीटर पानी में ये लीजिए और 200 एम एल प्रति पौधा पानी देने के बाद उसको ड्रिंचिंग करें। पानी देने के सूखा जब रहेगा तब ड्रिंचिंग नहीं करना है और ऊपर से पोंगा भरनी भी नहीं करना है। जहाँ आप पानी दोगे उसके बाद ये ट्रीटमेंट करना है। कैल्शियम नाइट्रेट, बोरॉन, जिंक और विकर का ये ड्रिंचिंग करिए पानी देने के बाद और खाद देने के बाद। ये शेड्यूल आप हर वीक में दो बार कैल्शियम दीजिए और एवरी पंद्रह दिन में यूरिया, पोटाश चौबीस चौबीस कन्वर्ट और न्यूट्रीपॉल एस एफ ये पंद्रह पंद्रह दिन में ये खाद चलाए और पोंगा भरनी ये, यानी ये चार शेड्यूल जो है चार शेड्यूल आप ये दीजिए, उसके बाद पानी छः दिन में यहाँ पे चलाओ क्योंकि गर्मी बढ़ जाती है। और स्प्रे लीजिए ट्रिपल नाइन्टी सौ ग्राम, मैग्नीशियम सौ ग्राम, प्रोमिन तीस M L, P D I चालीस एम एल, न्यूट्रीपॉल एफ एफ चालीस एम एल और प्रोजिप जिब्रेलिक एसिड फोर्टी परसेंट एक ग्राम। इतना स्प्रे पंद्रह लीटर पानी का प्रति पंप यह स्प्रे करिए, इससे आपके प्लॉट में सुधारना आ जाएगी। धन्यवाद।